हरियाणा में मुख्यमंत्री द्वारा लाडो लक्ष्मी योजना शुरू की गई है। तो इस योजना में महिलाओं को जो है आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए इक्कीस सौ रुपये प्रति महीना की आर्थिक सहायता दी जाएगी। तो क्या है ये योजना और इस योजना के अंतर्गत किन किन महिलाओं को पैसे मिलेंगे और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, किस पोर्टल पर फार्म भरा जाएगा, इसकी पूरी जानकारी आपको आज की इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं को इस योजना का फ़ायदा मिल सके। और यदि आपने अभी तक RNB News India को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि योजना क्या है। तो हरियाणा के मुख्यमंत्री ने जो है लाडो लक्ष्मी योजना शुरू की है। इस योजना के अंतर्गत जो है गरीब परिवार की महिलाओं को हर महीने इक्कीस सौ रुपये दिए जाएंगे आर्थिक सहायता के रूप में आत्मनिर्भर और सशक्त बनाने के लिए। अब मैं आपको बता देता हूं कि इसके लिए कौन-कौन सी महिलाएं एलिजिबल होंगी जिन्हें ये पैसे मिलने वाले हैं। तो सबसे पहली जो शर्त है इस योजना के अंतर्गत वो ये है कि महिला जो है हरियाणा की स्थायी निवासी होनी चाहिए, महिला की उम्र जो है 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए, बीपीएल कार्ड धारक होनी चाहिए, यानी कि गरीब परिवार से महिला होनी चाहिए इस योजना का लाभ लेने के लिए। यदि आपने अभी तक बीपीएल कार्ड नहीं बनवाया है, आपके पास राशन कार्ड नहीं है, तो यदि आपकी परिवार की इनकम एक लाख अस्सी हज़ार से कम है तो आप ये कार्ड बनवा सकते हैं। घर में कोई सरकारी नौकरी नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा तलाकशुदा या विधवा महिलाएं भी जो है इसके लिए पात्र हैं, तो उन्हें भी इस योजना का लाभ मिलेगा। अब मैं आपको बता देता हूं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिएंगे। सबसे पहले आपको आधार कार्ड की ज़रूरत होगी, परिवार पहचान पत्र में बैंक खाता जो है आपका लिंक होना चाहिए। परिवार पहचान पत्र यानी कि जो आपकी फैमिली आईडी है उस फैमिली आईडी में महिला का बैंक खाता लिंक होना चाहिए। यदि लिंक नहीं है तो इसके बारे में भी आपको हमारे चैनल पे एक वीडियो देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा मोबाइल नंबर व ईमेल आईडी की ज़रूरत होगी। हरियाणा डोमिसाइल सर्टिफिकेट, जिसे हरियाणा रेजिडेंट सर्टिफिकेट भी कहते हैं, उसकी ज़रूरत होगी, जिससे पता लगे कि महिला हरियाणा की स्थायी निवासी हैं। इसके अलावा यदि कोई शैक्षणिक योग्यता है तो उसकी फ़ोटोकॉपी भी लगा सकते हैं। तो लाडो लक्ष्मी योजना का लाभ लेने के लिए कौन से पोर्टल पर फार्म भरा जाएगा वो मैं आपको बता देता हूँ। हरियाणा सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट है ये। काफ़ी योजनाओं का लाभ यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। वेबसाइट आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। अभी लाडो लक्ष्मी योजना के लिए फार्म भरने शुरू नहीं हुए हैं, लेकिन आप अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लीजिए। अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट्स हैं तो सही है, अगर नहीं है, किसी डॉक्यूमेंट की कमी है तो उसे बनवा लीजिए, ताकि जैसे ही ये योजना शुरू हो आपको इसका लाभ मिलने लगे। इसके अलावा यदि आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हमारे चैनल पर आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस देखने को मिलती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।